नथिंग फोन टुए आज इसकी अंबोक्स ने एक्शली मैंने खुद नहीं किया मैंने एक सीनियर सिटीजन सर मिले हमें उनसे करवाया दिखते हैं सर को यह डिजाइन कैसा लगता है रिजन सिंपल था मैं देखना चाहता था हम लोग तो नथिंग फोन को काफी लोग जानते हैं जो लोग टेख वीडियो देखते हैं जो नहीं देखते हैं उनको यह डिजाइन कैसा लगता है पीछे लाइट है इसके कोशिच करूँगा इस फोन के बारे में काफी कुछ बताने की एंड ट्रस्ट मी काफी एफट जाता वीडियो बनाने में दोस्तों तो पोसिबल हो आया in my opinion kind of bad decision था उसे लॉंच करना वेट मैंने फोन टू को बैड नहीं कहा तो आप गलत में समझेगा मैंने उसके लॉंच decision के बारे में बात किया कि एक नए ब्रैंड को नथिंग फोन वन के रेट के आसपास फोन लॉंच करना चाहिए या फिर कम रेट में एक मार्केट बनाने चाहिए पहले इनको और फोन टू मतलब इतना जाता भीका भी निथा बहुत जल्दी उनको प्राइज करना पड़ ग खुद अन्बोक्स ही नहीं किया इस बार भाई बहुत मुस्किल होता किसी को कैमरे पे लाना कहीं तो कोई मिलेगा आज हमने माइक भी ना एक दम रिपोर्टर टाइप पकड़ा हुआ है एक टेबल चीए हमें अपने नथिंग ब्रैंड का नाम सुने पहले नहीं कैसे खु यह जादा बेटर है कौन से यह वाला है यह सर पूच रहे है इसका कोस्ट तो मैंने 23,000 बताया पूच रहे है कि यह क्या पूच लें मतला आइफोन की तरह है यह ऐसा इनके ओनर को लगता है यह अभी अपल के स्टेंडर का नहीं है नया कंपनी है बर काफी अच्छा कर रह जाता है बच्छों के लिए यंग जनेशन है बिना लाइट यह आपको अच्छा लगा यह तीन फोन हमारे पास सर को यह पसंद आया डिजाइन और यह बेसिकली मतलब ट्रांसपेरेंट वाला इनको नतिंग कम पसंद है थैंक्यू थैंक्यू सो मच बढ़िया लग रहा है क बहुत बढ़िया इनको यह रेडमी वाला डिजाइन पसंद आया तो यह डिजाइन काफी लोगों को अट्रेक्टर था और बोक्स में बाकी क्या चीज़े थी वह तो मैंने वहां बोक्स नहीं करवाय था यहां आपको फोन टूए के साथ यूजर मैनूल और इ studying रहा है वो मुझे नथिंग फोन वन नथिंग फोन टूवानन टू से रहां यहां पर मैंने पूछह मुझे वायाइल्लश चार्यंग भी है सेयम टाइंफलन टूए में आपको प्लास्टिक बैक है और प्लास्टिक फ्रेम है पावर बट्रेम पावर बट्रथ और जो वोल्यूम बटन यह ब्लैक है यह मैटल है इसमें कोई वायलेस चार्जिंग सपोर्ट नहीं है इन फेक्ट जो आप ग्लिफ लाइट देख रहे हो ना यह पीछे यह कर दिया गया है कम है इसमें और चाहे फोन 1 फोन 2 में जो चार्जिंग के लिए पता लगता था में ग्लिफ लाइट से वह इसमें है नहीं बाकी वह फ्लिप टुगलिफ मिलेगा फोन उल्टा कर दो तो वह ग्लिफ मोड में चला जाता है इन फेक्ट यहां पर अप्लिकेशन स यहां शो करता है यह दिर दिरे फिल होती है जब तक वह पहुचता है आप टाइम चेक करने के लिए डेफिनेटली फोन की दिस्प्ले पर देखोगे देखोगे लेकिन हां नोटिफिकेशन आता है फोन उल्टा पड़ा तो भी काम आ जाता है बाकी कलर हमेशा अपनी करने के लिए वह मेंटेन रहता अब कवर लगाना पड़ेगा क्योंकि प्लास्टिक पे स्क्रैज थोड़े जल्दी पड़ते है अला कि गिरने के बाद तूटता नहीं है ग्लास की तरह तो प्रोजन कोंस है दोनों के लेकिन ग्लास है नहीं यहां पे कोश्ट कटिंग की ग और बैजल्स ज्यादा नहीं है और सिमेट्रिकल है जो कि काफी अच्छी बात है प्राइस के साब से 6.7 इंच की एक फुल एच्टी प्लस एमुलेट डिस्प्ले है 120 हर्स रिफ्रेस्ट रेट है इन डिस्प्ले फिंगर पिन स्कैनर मिल जाता है स्पीड अच्छी है और डि यहां पर 4K HDR वीडियो प्लेबैक मिल जाता है सही प्ले हो रहा यूटूब पर कभी कभी फ्रेम स्किप कर रहा है हमेशा नहीं करता बट कभी कभी करता है लो क्वाल्टी पर नहीं करेगा नेट्फ्रिस प्लेकिन HDR का सपोर्ट नहीं शो कर रहा अभी डिस्प्ले पर गोई 54 स्प्राइस रिजिस्टंट है इसका स्पीकर डूल स्टीरियो स्पीकर है डॉल्वी एट्मोस का सपोर्ट नहीं है और अब मैं पर्फोर्मेंस की बात करने वालोग डैमन सिटी 7200 प्रोसेसर राइस के अंदर LPDDR 4X RAM UFS 2.2 स्टोरेज बाइद वह इन्होंने डैमन सिटी 7200 उल्टर नाम दिया हुए ओव सोरी प्रो और उनके हिसाब से इन्होंने की साथ अपने सोफ्टर को कश्त किया हुआ हो है हलागी मने पहले भी कहाता हर अब ये सेम प्रोसेसर के साथ अलग-अलग ब्रैंड में अलग-अलग experience मिलता है अभी मैं experience की बात करूंगा लेकिन मैंने चार phone test किये हुए इस प्रोसेसर के साथ इसका अंतुतु स्कोर सबसे काम आता है इनफेक्ट 20 आर से नीचे भी हमने नोटिस किया अभी कुछ phone में लेकिन यह भी सच है बहुत सारे phone ऐसे है 25 आर से नीचे जिसमें UFS 2.2 ही मिलता है तो hardware वाइज नहीं नहीं किया है कभी से लोग जहें देते हैं वैसा ही इनो ने दिया लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको पसंद आने वाला डेफिनेटली वह इसका software एंडुट 14 के साथ आएगा फ्यूचर में तीन साल इसको एंडुएट चाह साल का security अपडेट मिलेगा और इसका जो सोफ्ट्वेयर है नथिंग वाइस 2.5 के साथ आता है अच्छा यह लगा मुझे ऐसा नहीं कि नतिंग फॉन 2 से feature cut कर दिए 2a में similar features है एक अधक कहीं अंदर जाके phone में मिस हो पता नहीं मुझे तो same ही दिखें और जब phone को आप बूट करते हो phone यह clean होता है इसमें कोई फालतो ब्लोट वैं नहीं मिलेंगे और इनके बाकी phone की तरह आप चाहे तो normal जैसे icon आते वैसे यूज़ करिए या मैंने अपने test के साफ से जब फूरा phone setup किया तो यह आप देख सकते हो अनलोग काफी smooth होता है wallpaper यहां पर हलका animate हो रहा होगा अनलोग के बाद और यहां पर काफी सारे मैंने shortcuts create किये हुए तो यह तो last year जब nothing phone 2 आया था नहीं OS के साथ यह feature आगे थे shortcut create कर सकते हो जो आपको easy लगे एक चीज़ वैसे नया भी आया था आप यहां अलग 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 वाल पेपर को mix करके खुद एक wallpaper कर सकते हो यह इनका अपना shade यह pattern जो भी आप बोलते हो अपलाई कर सकते हो वैसे same feature nothing phone 2 को भी मिल चुका है और यह काफी smooth लगता है software जो अनलोग animation है और जो UI की scrolling है जो date में यह software बहुत अच्छा देता है by the way call recording के बारे में आप जाना चाहते है एक ट्रिक है इसमें actually यहां पर वैसे तो Google डारे मिलता है आप न यहां पर जाके widget करिएगा यह recorder का option है इसको आपको ऐसे add करना यहां पर यह वाला enable करना system और surrounding दोनों sound वाला तो यहां से अगर बता हूं वह इसका camera दो camera 50 Megapixel में 50 Megapixel अल्टरा वाइड सेलफी 32 Megapixel है फोटो इससे वैसे अच्छी आती है मैंने अलग-अलग photos क्लिक करी है यह आप देख सकते हो different different light condition की लेकिन हां कुछ चीजे हैं जिसको improvement की जरूरत है यह photo देखिए आप इस photo में जो light है ना उसको balance न को मिलेगी यह बगल में एक और फोन है 20,000 रुपे का फोन है कौन सा जाने देते हैं comparison नहीं कर रहें भी बाट उसमें यह चीज नहीं बन रही है हाला कि एक software update भी आया था वह इंस्टोल किया अभी लाइट फ्लेयर इतना अच्छा balance नहीं कर पाता फोटो में भी और वीडि फिट थोड़ा स्लो है जल्दी फोटोस क्लिक नहीं कर सकते यह मैं 12 मेगा पिक्सल मोड पे ही क्लिक कर रहा हूं इनफेक्ट फोटोस क्लिक के बाद जो इमेज प्रोसेसिंग है उसमें थोड़ा टाइम लेता है तो थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको बाकि आप चा आप से बुरा कैमरा नहीं है बढ़ कई चीजें हैं जिसको इंप्रूफ किया जा सकता है सेल्फी कैमरे से आप टैनेटी पी थर्टी एफपीस तक वीडियो शूट कर सकते हो सिक्स्टी एक्पेस को उप्शन भी है यह भी बहुत ही नॉर्मल लाइट से मैं बाहर जा रहा ह था एक्सपोजर बैलन्स करने में थोड़ा सा महाथ करता जैसे से रहेट में काफिस रहफोन करते हैं कुछ ऐसी आपको वीडियो और ओडियो क्वालिटी मिलती है सन के वीडियो मिलती है और मैंने सेल्फी फोटो भी क्लिक करी है इस से अलग अलग यह देख सकते हो आप औ 12GB RAM वाला जो है न इसका वो लेने का बिल्कुल सेंस नहीं है क्योंकि 25,000 रुपे से ऊपर जा रहे हो आप स्टोरेज आपको 256GB ही मिल रहा है इससे बेटर में 8GB RAM 256GB वाला स्लेक्ट कर लूँगा न क्योंकि जिस आप से हाडवेर है और जिस आप से क्लीन यह वाई है 8GB RAM सफ पसंद आए फोन इसपेशली वो जो सौफ्टेर है न कहीं न कहीं जब हम 25,000 रुपे से नीचे या 25,000 रुपे तक बात करते हैं उतना फास्ट सुमूदनेस नहीं मिल पाती उस कमी को यह पूरा करता है इसका हाइलाइट पार्ट ही वही इसका यूवाई है कैमरा और परफ फोन में इस रेट में मिल जाएगा कैसा लगा आपको यह फोन आप बताएए वीडियो पशंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करके जाएए मैं मिलता हूं आप से अगले वीडियो में